नमस्कार दोस्तों, मैं संजय जैन एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। आज हम चर्चा करेंगे जब बुध खाना नंबर 11 में होगा। खाना नंबर 11 जो है वो शनि का पक्का घर है और बृहस्पति का दरबार है। जब भी बुध खाना नंबर 11 में होगा तो शनि और बृहस्पति दोनों बुध के दायरे में होते हैं और जो टेवे वाला है उसके चौ उसकी चौंतीस वर्ष तक उम्र तक जो बुध का असर है वो मंदा गिना करते हैं, लेकिन चौंतीस वर्ष की आयु के बाद उसकी ज़िंदगी में शाहाना आराम और खुशहाली का खुशी का वातावरण माना है। चौंतीस वर्ष की उम्र तक ये जो बुध खाना नंबर ग्यारह है वो शनि, गुरु और चंद्र के रिजल्ट खराब करता है, लेकिन चौंतीस वर्ष के बाद मुर्दे के पेट से पानी निकालने वाले उल्टे घड़े की तरह ये मदद पे आ जाता है और हर तरफ खुशहाली का वातावरण क्रिएट कर देता है। खाना बुध अच्छा है या बुरा, ये उस कुंडली में बृहस्पति के हालात पर डिपेंड करेगा कि उस कुंडली में बृहस्पति कैसा। अगर बृहस्पति अच्छा हुआ तो बुध नेक होगा और अगर बृहस्पति डैमेज है तो बुध खराब होगा। जब इसके अलावा जब जन्म कुंडली में खाना नंबर नौ का बुध वर्षफल में खाना नंबर ग्यारह में आ जाए तो कुंडली वाले को किसी फ़कीर साधु संत से कोई तावीज़ भभूत नहीं लेनी चाहिए, नहीं तो बुध क्या करता है कि वो जड़ों से उखाड़ देता है, बहुत बड़े बड़े नुकसान कराता है। ये बुध नौ के बारे में बोला है जब वो वर्षफल में खाना नंबर ग्यारह में आ जाए, तो इस चीज़ को अवॉइड करना चाहिए। या जब भी कुंडली का जो खाना नंबर ग्यारह का बुध है वो तख्त पे आ जाता है, लग्न में आ जाता है किसी वर्षफल में, तो उस वर्ष वो बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी देता है, बहुत सारा पैसा आने की संभावनाएं प्रबल कर देता है। ये बुध ग्यारह के बारे में बोला है जब वो लगन में आ जाए। बुध जब खराब हो रहा हो कुंडली में, जैसे चौंतीस वर्ष मंदा गिना है, तो जब बुध खराब हो रहा है तो अगर बुध की दशा चल रही है, महादशा है, अंतर्दशा है, तो यहाँ सूरज की मदद लेना सबसे प्रबल उपाय है। तो यहाँ तांबे का एक गोल पैसा आप सफ़ेद रेशमी धागे में या फिर चांदी की चेन में गले में पहन सकते हैं। ये बुध के जो बेवकूफ़ी जो बुध बेवकूफ़ी भरे कामों में पैसा उलझा देता है या बेवकूफ़ी भरे कामों में पैसा पानी की तरह बहा देता है, वो धन हानि करने से अब बुध बाज आ जाएगा, यानी अब बुध रुक जाएगा सूरज को नेक कर लेने से, सूरज की मदद ले लेने से। तो तांबे का एक गोल पैसा सफ़ेद चांदी की चेन में गले में डाल लें या सफ़ेद रेशमी धागे में डाल लें।
चौंतीस वर्ष तक बुध ग्यारह को उल्लू का बच्चा बोला गया और चौंतीस वर्ष के बाद जब शनि चंद्र बृहस्पति मारा, तारता आखिर बुद्धि, कि अगर शनि चंद्र और बृहस्पति उस कुंडली में पीड़ित हैं, मंदे हैं और किसी भी तरीके से सपोर्ट में नहीं है, तो या और कोई फेवरेबल प्लेनेट नहीं है जो उस टेवे वाले को निकाल सके, तो आखिर में बोला है कि जब ये प्लेनेट उसके सपोर्ट में नहीं है तो आखिर में तारता बुद्धि, ये चीज़ है कि इसलिए बुध बहुत शक्तिशाली बोला गया है। ग्यारह में उल्लू का पट्टा चौंतीस वर्ष तक बोला ज़रूर है, लेकिन उसके बाद बहुत ज़्यादा सर्वशक्तिमान बोला गया है इसको। कि इलेवेंथ बुध वाला जो है उसका जो लेख चलता है वो बृहस्पति पे चलता है। ये मैंने आपको पहले बता दिया कि बृहस्पति यहाँ पे चलता है तो बृहस्पति के उपाय उस कुंडली में बनते हैं। बुध ग्यारह वाले को हरे रंग से परहेज करना चाहिए, पन्ना स्टोन से परहेज करना चाहिए, बुध की तासीर बढ़ाने से परहेज करना चाहिए, बुध की तासीर नहीं बढ़ाएं। और उस कुंडली में बृहस्पति के उपाय भी बुध के उपाय के साथ आ, चलने चाहिए, ताकि जो बुध का जो तासीर है वो है बृहस्पति, जो किस्मत का लेख है वो बृहस्पति से बना, तो बृहस्पति को अच्छा रखना ज़रूरी है और बुध का तो सूरज की मदद लेना ज़रूरी है ही। तो ये चीज़ थी बुध ग्यारह के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप मुझसे कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। मैं अपना व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। इसके अलावा अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और उम्मीद करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।